हाई व्रिवान विल्कम बैक टो मैं चैनल सो आज मैं अप्लोकेशन सेयर करने वाली हूँ मैं अपना खुद का इब्रोस कैसे थ्रेट करती हूँ मैं पालर नहीं जाती हूँ मैं खुद ही करती हूँ तो यह मेरा फूल ग्रोथ है एक पुर वान मन्स से थोड़ा जादा हो गया है जो बहुत जादा ग्रोथ है तो मैंने यहाँ पहले अपने आइब्रोस पे पाउडर लगा लिया उसके बाद आपको त्रेट को इस तरह से लेने हैं आप अपने हाथ का एक हाथ जैसा होता है उत त्रेट का उसके बाद एक को आप इस तरह से उल्टे गुमा लो उसके बाद जो दूसरा उसका जो मू है उसको आपको सीधा लेना है सो वो क्या हुब ना आपका एक जैसे balance बनता eyebrows आप जैसे hair cut कर सकते हो तो उस type का होगा उसके बद आपको इस तरह से ऐसा फोल करके eyebrows जो hair जैसे निकालते हो से easily आप इसे ऐसे निकाल सकते हो सो आप देख रहे हो मैं इस तरह से अपना hair को निकाल जी हूँ, यह बहुत ही इजी है, बस आपको एक बार थ्रेट पकरने आ जाएगा, उसके बाद आप इजी लिए अपने आइब्रेज खुद से आप कर सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए कि आपको मतलब कितने हेर रिमूफ करने हैं, और सेप कैसा रखना है, ऐसा न रिमूफ करने हैं, वह आपको पता नहीं चलता है, और आपको अच्छे से ध्यान रखना पड़ेगा, और आपको आप देख रहे हो, मैं इसे रिमूफ करने हैं, वह आदत हो चुका है, मैं खुद काई भूदी करती हूँ, तो यहाँ पर आपको बस दीरे धीरे वान बाइ सेम आपको इस तरह से दूसरे तरप के हेर जो है ना बस आप मतलब जो त्रेड आप उसको ऐसे पकरो और आपके जो राइट है बट उसे उसे ही जस्ट आप मूफ करो और आप रीजिली ऐसा रिमूफ कर सकते हो अपना हेर बस आप इसे दो से तीन बार प्रैक्टिस करो and you can remove very easily because sometimes ऐसा होते हैं कि मतलब पार्लर नहीं जा पाते हैं या फिर मतलब महुत एमर्जेंसी में नहीं खुद काईबर से अगर आता तो आप कर सकते थे यह easily बहुत ही अच्छा से remove हो जाता है actually proper पूरा जो होता है उस टाइब से आपका right side का हो जाता है बट left side का सही से उतना जादा नहीं हो पाता है तो मैं left side का थोड़ा बहुत जो बच जाता है मैं उसे teaser से निकालती हूँ इस तरह से मैंने अपना जो eyebrows का मैंने उसे बना लिए जो middle में hair होता है उसे बहुत ही ध्यान से निकालना है जिसके बिल्कुल भी practice नहीं है actually यह हमारा job है तो मुझे बहुत ही अच्छे तरह से आदत हो चुका है इसलिए आपको बहुत ही carefully जब आप middle का hair remove करते हैं उस टाइप से आपको अच्छे से remove करने हैं so मैं यहाँ पे दूसरे टाइप दूसरे लेफ्ट साइड में अभी मैं कर रही हूं मेरे राइट साइड का iberos हो चुका है so left side में मुझे थोरा सा दिकत होता है because left हो जाता है वह so मैं थोरे थोरे करके remove कर पाती हूं actually मैं यहाँ पे tweezer use करूंगे because जो उपर के hair है न वह remove नहीं हो पाता है थोरा बहुत रह जाता है मैं जितना अच्छे से right side का कर लेती हूं मैं left side का नहीं कर पाती हूं इसलिए मैं यहाँ पे tweezer use करती हूं इसके बाद मैं यहाँ पे उपर में भी same process से remove करना है सो उपर में thread से हो जाता है बट नीचे थोरा सा problem होता है सो मैं यहाँ पे tweezer बट जो छोटे छोटे hair है मैं बस उसे remove कर रही हूं after all जो safe होता है न वो मुझे thread से ही बन पाता है because जो एक eyebrows करते हैं उसका proper safe होना चाहिए जो straight दीखे मेरा eyebrows सो वो मुझे thread से ही मिलता है तो मैंने जो tweezer से remove किया था उसके बाद मैं अभी thread से कर रही हूं ताकि वो सीधा मेरा eyebrows आर्श दीखे सो मैं यहाँ पे थोरा से thread से कर रही हूं बस थोरा थोरा क्लीन करने और यह रहा मेरा complete eyebrows सो कैसे लगा प्लीज गैस बताना थैंक्स पर वाचीं